इस वक्त हम खड़े हैं मंसोर जिले की दलोगा कशी उपज मंडी में और यहां जो है रायडा और लसुन की वंपर आवाख है यहां कुछ किसान भी हमारा साथ में है कि आज क्या भाव उनको मिला है क्या सोच कर आया थे और कितने उपज लेका आया थे आप कहा सा आया था एल पत्चीस से तीस लेकिन बारह हजार ही विखा होता है यहां जो है देखिए आप बता दूमें कि यहां जो उपज है उसकी निलामी की जा रही है और लसून के करीब जो है दस जार से पंद्रह हजार तक के भाव अभी मिल रहे हैं हलाकि एक पकवाड़े के पहले करीब तीस द्रहदा होने से या डवाड़ काम होने से जो भाव है उसमें कहीं ने कहीं गिरावत आई है और करीब 15,000 तक जो है लसुन की जो है वह मिल रही आए इसके साथ ही जो राय citation है और बाकी जो उपजेए उसकी किम प्फेयां कि कम कीम चार् मंदी में है जिए इस बार अभी जो है और किसानों को अपनी उपज का, discounts मिल रहा है लेकिं कि सानों, क कहना लोग का जो उतार आया है उसका क्या कारण है क्या कारण है लगतुर में और अभाव क्या रहा आज आज एक्चुल में बाहर सेंट्रों पर भी और अराइवल भी जो किसान का फ्रेश है माल का वह भी अधिकत बढ़ गया है पूरे इंडिया में सवा लाग से डेड़ लाग कट्टे के आसपास का और एकदम अराइवल बढ़ गया है तो उसकारण भी थोड़ा सा रेड़ डाउन हुआ है आज उपर में 16,000 रुपय तक बिगा है 16,000 रुपय तक क्वालिटी किसाब से नीचे में पांच साड़े पांच 6,000 रुपय है देशी माल इससे पहले 15 दिल पहले क्या बाहर नीच देशी माल बिग रहा था नीचे में 15-16,000 रुपय और उपर में 30-32,000 रुपय तक माल बिगे है और जो उपज है क्या आखास आज किसके आवक ज्यादा रही होगी क्या वाव मिला हो कुछ अधा मंडी में उटी लसन का ज्यादा हता है तो वह आज भी मतलब आप मानके चल क्या है